हेलो किसान भाइयों, मैं रणधीर कुशवाहा आपके अपने यूट्यूब चैनल Jata dhari Seeds में आप सभी किसान भाइयों को स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आप लोग खेती से जुड़े हुए हैं और सबसे बड़ी समस्या होती है कि कोई कोई पौधा में फूल नहीं आ रही है, फूल आ रही है तो फल में कन्वर्ट नहीं हो रही है। किसान भाइयों, अगर आपका पौधा जैसे टमाटर, अगर टमाटर की खेती किए हुए हैं या बीन्स की खेती किए हुए हैं या शिमला मिर्च की, इस सब में अगर फूल नहीं आ रही है तो एक ब्रांड टॉनिक है, इस ब्रांड टॉनिक का प्रयोग कीजिए और बहुत ही बेहतरीन इसका रिजल्ट आएगा। फूल फल अच्छी संख्या में लेके आती है। किसान भाइयों, यह ब्रांड टॉनिक अगर आपका पौधा 20 से 25 दिन का हो चुका है, अगर आपका ट्रांसप्लांट किया हुआ 20 से 25 दिन हो गया है तो ये ब्रांड का प्रयोग कर लें किसान भाइयों। या फिर खूब फूल आ चुका है और फल नहीं आ रहा है, उस स्टेज में भी इस ब्रांड टॉनिक का प्रयोग करें, बहुत ही अच्छा यह रिजल्ट देगी। किसान भाइयों, यह टॉनिक बड़ी ही अच्छी टॉनिक है, इसका ज़्यादा रेट भी नहीं है। मार्केट प्राइस लगभग डेढ़ सौ, डेढ़ सौ के आसपास में अप्रॉक्स इसका कीमत है। डेढ़ सौ से दो सौ के आसपास में जो दे दे, आप अपने नज़दीकी शॉप से जाकर के इसको आप परचेज कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस टॉनिक का एक बार ज़रूर आप प्रयोग करें, अच्छा रिजल्ट देगा। किसान भाइयों, टमाटर में खूब फूल आ चुका है, खूब फूल, उस स्थिति में भी एक बार ज़रूर प्रयोग करें किसान भाइयों। उसके बाद अगर दो चार भाजा खूब तोड़ चुके हैं या कोई भी अदर क्रॉप भी, चाहे वह शिमला मिर्च हो गया या फिर करेला का भी हो गया, उसके बाद आपका खूब बत्तियाँ नहीं गिर रही है या फिर खूब फल नहीं आ रही है और उसमें से कुछ हार्वेस्टिंग कर चुके हैं, उस स्टेज में हमारे पास एक टॉनिक ये है wilbond. यह wilbond तीन ग्राम की पुड़िया है और इतना बेहतरीन है और इतना इसके अंदर पावर है कि 48 घंटा के अंदर में आपको रिजल्ट दिखा देगी। यह wilbond आप अपने नज़दीकी शॉप से जाकर के wilbond दवा परचेज करके एक बार ज़रूर स्प्रे करें, ज़रूर स्प्रे करें किसान भाइयों, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट देगी और मुझे उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर प्रयोग करेंगे और अच्छा रिजल्ट मिलेगी। किसान भाइयों, उसके बाद टमाटर की खेती अभी जो चल रही है उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है आपको यह ध्यान देना कि उसमें किसी भी प्रकार का कोई बीमारी न पकड़े। उसके लिए आप अपने प्लॉट में जाकर के उसके पत्तियों को देखते रहेंगे कि किसी भी प्रकार का कोई झुलसा रोग नहीं पकड़ा हुआ है, कोई फंगस का अटैक ना हो। किसान भाइयों, अगर आपके क्रॉप्स में अगर फंगस का अटैक हो चुका है, अगर बीमारी पकड़ लिया है, झुलसा रोग या अगेता झुलसा या पिछेता झुलसा कोई पकड़ लिया है, तो आपका टमाटर जो है वह बचने की कम संभावना है। क्योंकि किसान भाइयों, अभी जो यह अटैक हो रही है, अभी जो बीमारी लग रही है या झुलसा रोग, या दो से ये तीन दिन के अंदर में जो है वह ये पौधा को पूरा बर्बाद कर दे रहा है। इसलिए थोड़ा सा भी लग रहा है कि आपके पौधा में कोई समस्या है, जल्द जा कर के आप अपने नज़दीकी शॉप से, कोई नज़दीकी दुकानदार से जा कर के आप दवा लेकर के उसको स्प्रे कर दे, अच्छी दवा लेकर के। किसान भाइयों, ना कोई दवा समझ में आ रही है तो, और अगर हल्का फुल्का बीमारी हो, हल्का फुल्का समस्या हो, या फिर कोई समस्या नहीं है, आपका पौधा सुरक्षित हो, तो आप कवरियो टॉप भी लेकर के आप स्प्रे कर सकते हैं। यह कवरियो टॉप हर दुकानदार के पास आपको अवेलेबल मिल जाएगी। आप वहां से परचेज करके आप उसका स्प्रे कीजिए, आपका बीमारी कम पकड़ेगी किसान भाइयों। और अगर बीमारी पकड़ ली है ज़्यादा संख्या में, तो फिर कवरियो टप नहीं, दूसरा फंगिसाइड आप जा कर के आप दुकानदार से संपर्क करके वो जैसा सजेशन देंगे उस हिसाब से वह दवा को लेकर के आप स्प्रे करें, आपका पौधा एकदम ए, ए, हरा भरा और खूब फूल उठाएगा और खूब फल पकड़ेगा, कोई भी समस्या ना हो। और अगर कोई भी दवा स्प्रे करते हैं, अगर आपका पौधा पूरा बीमारी पकड़े हुए हो, पूरा झुलसा रोग से ग्रसित है, तो किसान भाइयों आपका कोई दवा उतना बेहतरीन काम नहीं कर पाएगा जो आप चाहिएगा। बस एक से दो परसेंट ही काम करेगा। लेकिन किसान भाइयों, हमें एक से दो परसेंट नहीं, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट चाहिए। वह हंड्रेड परसेंट रिजल्ट लेने के लिए आपका पौधा सुरक्षित होनी चाहिए। किसान भाइयों, एक और ए, यह सबसे बेहतरीन चीज़ है, या wilbond या भी किसी भी कंपनी का गोंद, जिसको गोंद कहते हैं, वह अपने पौधे में जब आप स्प्रे करेंगे तो टंकी में पाँच एम एल के हिसाब से ज़रूर इसका प्रयोग करें, बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा है। जहाँ पड़ेगा दवा और जहाँ नहीं पड़ेगा दवा, वहाँ तक जो है वह सभी जगह फैलाने का काम करता है। एक जगह पड़ गया, उसके बाद यह पूरे पौधे में जो है यह गोंद जो है वह फैला देगा। इसलिए यह बड़ी बेहतरीन होगा कि आप गोंद का प्रयोग करेंगे। या बिल्लो बुट की या बिलकॉन है, यह भी बहुत अच्छा गोंद है। आप एनीवे कोई भी कंपनी का जो है वह गोंद आप प्रयोग कर सकते हैं, आ, आपको अच्छा रिजल्ट देगा। अगर आप अपने पौधे में गोंद का प्रयोग करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन होगा किसान भाइयों।
मुझे उम्मीद है कि किसान भाइयों आप लोग समझे होइएगा और आप लोग तो खुद प्रैक्टिस करते ही हैं, अच्छा खासा दवा स्प्रे करते हैं। बस हमने एक दो टॉनिक के बारे में बता दिया हूँ और ये गूंद के बारे में बता दिया हूँ क्या फ़ायदा है। किसान भाइयों ज़रूर अगर यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर करें और जितने भी किसान भाई हैं सभी किसान भाइयों के पास धाराधर वीडियो को शेयर कर दें ताकि खेती से संबंधित जानकारी आपको मिलती रहेगी। ये रणधीर कुशवाहा आपको समय समय पे और समय समय पे जो क्रॉप लगेगी वह सारे खेती से संबंधित जानकारी आपको देते रहूँगा। किसान भाइयों, इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जो वीडियो डालूँगा वो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और वह नोटिफिकेशन से आप उस समय देख सकते हैं। या फिर आपको खेती से संबंधित जो वीडियो डालूंगा वह भी जानकारी आपको मिलती रहेगी, आपको वीडियो स्वतः ही चले जाएगी। किसान भाइयों, आप अपने दोस्तों, किसान भाइयों और जो साथी हैं उनमें वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी खेती से संबंधित वह जानकारी मिलती रहेगी। ठीक है किसान भाइयों, हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।